नमस्कार दोस्तों, एजुकेशन की नई दुनिया में आपका स्वागत है। मैं जितेंद्र कुमार जौली और आज हम आपको बताएंगे कि सरकारी कर्मचारी घर बनाने के लिए होम लोन क्यों लेते हैं। यदि आप एक सरकारी कर्मचारी हैं तो ये आपको पूरा वीडियो अवश्य देखना चाहिए और यदि आप एक सरकारी कर्मचारी नहीं हैं तो भी ये आपके वीडियो बहुत काम आने वाला है। कृपया शुरू से अंत तक देखिए। आइए शुरुआत करते हैं। इस वीडियो में मैं होम लोन से होने वाले 5 Benefits के बारे में बताने जा रहा हूं। तो हमें जो पहला बेनिफिट होता है वो है इजी टू बिल्ड हाउस, यानी आप अपना मकान बहुत आसानी के साथ होम लोन लेकर बना सकते हैं। यदि आप सोच रहे हैं कि मैं 5 साल या 10 साल बाद मकान बनाऊं तो भूल जाइए, जब तक आप पैसा इकट्ठा करेंगे तो 5 या 10 साल बाद कीमतें बहुत ऊंची जा चुकी होंगी और मकान बनाना बहुत भारी पड़ेगा आपको। होम लोन का दूसरा जो बेनिफिट है लोएस्ट इंटरेस्ट रेट, यानी कि यदि आप होम लोन लेकर मकान बनाते हैं तो आप उस पर जो ब्याज देंगे उसकी दर सबसे कम होती है। वर्तमान में 8% से 10% के मध्य में अधिकांश बैंक आपको होम लोन दे देंगी और यदि आप और कोई लोन लेते हैं तो आपको वहाँ 12, 15, 16, 20 और 25% तक भी आपको इंटरेस्ट देना पड़ सकता है। तो सबसे कम दरें होम लोन के इंटरेस्ट की होती हैं। तो यहाँ आपको एक सबसे बढ़िया बेनिफिट मिल रहा है कि आप होम लोन लेकर ही मकान बनाएं, किसी अन्य लोन के चक्कर में ना पड़ें। होम लोन का तीसरा बेनिफिट है इनकम फ्रॉम रेंट, यानी यदि आपने एक बड़ा मकान होम लोन लेकर बनाया है तो आप उसके कुछ पोर्शन में खुद रह सकते हैं और बाकी पोर्शन आप किराए पर उठा सकते हैं। वहाँ से जो किराया आएगा उसका प्रयोग आप अपने होम लोन को चुकाने के लिए कर सकते हैं। होम लोन का चौथा बेनिफिट है हायर रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। यदि आप अपना पैसा सेविंग बैंक अकाउंट में जमा करते हैं तो आपको 3.5 या 4% ब्याज मिलेगा और यदि आप एफडी या अन्य किसी खाते में जमा करते हैं तो आपको 8% से ज़्यादा ब्याज शायद ही कोई देने वाला हो। परंतु यदि आप अपना पैसा मकान बनाने में इन्वेस्टमेंट करते हैं, आपके पास जो पैसा है वो पैसा और कुछ पैसा और लोन लेकर लगा देते हैं तो आपका जो मकान बनेगा उसकी वैल्यू पर ईयर 15 से 20% कम से कम बढ़ेगी और कभी-कभी तो ये 40% 50% भी बढ़ सकती है। कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि जो आपकी हाउस प्रॉपर्टी है उसकी वैल्यू कम हो जाए, तो ऐसी संभावना मात्र 5 या 10% होती है, परंतु 90% संभावना आपकी यही होती है कि जो आपने प्रॉपर्टी ली है उसका रेट हाई होगा। होम लोन का जो पांचवा बेनिफिट है वो है income tax benefit. Income tax benefit का फ़ायदा उसको मिलता है जो हमारे सरकारी कर्मचारी हैं या वेतनभोगी कर्मचारी हैं और इसके अलावा यदि आप सरकारी कर्मचारी नहीं हैं, वेतन भोगी नहीं हैं और आप होम लोन लेकर मकान बना रहे हैं तो भी आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो ये मैंने चार पहले ऑप्शन बताए हैं, इनका फ़ायदा आपको अवश्य मिलेगा। और यदि आप एक सरकारी कर्मचारी हैं या वेतनभोगी कर्मचारी हैं तो आपको यहाँ पांचवा बेनिफिट मिलता है, वो है Income Tax benefit. आइए इसके बारे में विस्तार से चर्चा करते हैं।
यदि आप एक सरकारी कर्मचारी हैं या किसी ऐसी संस्था में काम कर रहे हैं जहां आपकी कुल आय कर मुक्त सीमा से अधिक है, यानी कि आपको टैक्स देना पड़ रहा है, तो वहां आप टैक्स छूट का लाभ लेने के लिए होम लोन ले सकते हैं। और आपको यहाँ जो 80C के तहत आपने यदि होम लोन लिया है तो उसका जो प्रिंसिपल अमाउंट, जिसको हिंदी में मूलधन कहते हैं, उसकी डेढ़ लाख रुपए तक की छूट मिलती है। जिस साल आपने मकान लिया है उस साल आपने जो रजिस्ट्रेशन चार्जेस और स्टैम्प ड्यूटी पर खर्च किया है उसकी छूट भी आप 80C के तहत ले सकते हैं। 80C की जो मैक्सिमम छूट की सीमा है वर्तमान में डेढ़ लाख रुपए चल रही है, भविष्य में इसमें परिवर्तन हो सकता है। तो अभी ध्यान रखना है कि हम डेढ़ लाख रुपए तक की छूट होम लोन के प्रिंसिपल अमाउंट और स्टैम्प ड्यूटी पर ले सकते हैं।
अब बात करते हैं सेक्शन 24 की। सेक्शन 24 का लाभ उन लोगों को मिलता है जिन्होंने होम लोन लेकर मकान बनाया है। तो यदि आपने होम लोन लेकर मकान बनाया है तो उसका जो इंटरेस्ट है वहाँ आप दो लाख रुपए तक की छूट ले सकते हैं। पर कंडीशन ये है कि मकान आपका सेल्फ ऑक्यूपाइड होना चाहिए और किराए पर नहीं उठा हुआ होना चाहिए, और जो आपने ये लोन लिया है वो मकान के कंस्ट्रक्शन के लिए होना चाहिए या मकान खरीदने के लिए होना चाहिए। यदि ये लोन आपने मकान के रिकंस्ट्रक्शन या रिपेयर के लिए लिया है तो जो इंटरेस्ट की छूट है वो तीस हज़ार से अधिक नहीं हो सकती है।
यदि आपने मकान बनाकर अपना किराए पर उठा दिया है तो ये जो दो लाख रुपए की आपको छूट मिलती है ये कुछ निश्चित नियमों के तहत थोड़ी कम हो जाती है। परंतु आपको एक बात का ध्यान रखना है, होम लोन का जो इंटरेस्ट वाला और प्रिंसिपल अमाउंट का जो बेनिफिट मिलता है वो आपको उसी वर्ष मिलना प्रारंभ होगा जिस वर्ष आप मकान में पोजीशन ले लेते हैं या फिर मकान का निर्माण कार्य पूरा हो जाता है। और यदि मकान का निर्माण कार्य जब तक पूरा नहीं हो पाता है तब तक आप उसको इस छूट का लाभ नहीं मिलेगा। आप जो मकान निर्माण होने से पूर्व का जो आपका इंटरेस्ट है उसकी छूट पाँच वर्षों में बराबर बराबर अमाउंट की किस्तों के अंतर्गत ले सकते हैं। वहाँ भी इसकी अधिकतम सीमा दो लाख रुपए से अधिक नहीं हो सकती है।
अब बात करते हैं सेक्शन एट्टी डबल ई की।
और यहाँ आप ले सकते हैं होम लोन के इंटरेस्ट पर एक एडिशनल छूट, और इस छूट की जो मैक्सिमम सीमा है वो है पचास हज़ार रुपये। यानी कि यदि आपने सेक्शन 24 के तहत दो लाख रुपए की छूट ली है और आपका इंटरेस्ट और बच रहा है तो उस जो एडिशनल इंटरेस्ट है उसकी यहाँ पचास हज़ार तक छूट आप सेक्शन एट्टी डबल ई में ले सकते हैं। परंतु कंडीशन ये है कि आपका जो लोन होना चाहिए वो सैंक्शन होना चाहिए एक अप्रैल 2016 से इकतीस मार्च 2017 के बीच। लोन का मैक्सिमम अमाउंट 35 लाख से अधिक नहीं होना चाहिए और जो हाउस प्रॉपर्टी है उसकी कीमत 50 लाख से अधिक नहीं होनी चाहिए। और एसएससी को उस वर्ष उसके पास जब उसने मकान खरीदा है उसके नाम उससे पहले कोई अन्य मकान नहीं होना चाहिए।
होम लोन लेकर टैक्स छूट का लाभ लेने वालों को एक बात का विशेष ध्यान रखना है, उनको मकान लेने के बाद पाँच सालों तक नहीं बेचना है और यदि वे पाँच साल से पहले मकान बेच देते हैं तो उन्होंने जो छूट का लाभ लिया है इनकम टैक्स में वो रिवर्ट हो जाएगी और उस पर उनको टैक्स देना पड़ेगा। इस वीडियो में होम लोन के फ़ायदे बताने का उद्देश्य यह नहीं है कि हम आपको लोन लेने के लिए प्रोत्साहित कर रहे हैं। कृपया होम लोन के लाभ एवं हानियों को जानने के बाद ही कोई निर्णय लें। होम लोन लेना आपका व्यक्तिगत फैसला है, इसके लिए हम किसी भी प्रकार जिम्मेवार नहीं होंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइए। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन अवश्य दबाएं।